हेलो गाइस, तो आज हम बनाने जा रहे हैं अल्कलाइन वाटर, वो भी बीट रूट से। अल्कलाइन वाटर कह लो या detox water कह लो, वो कुछ इस तरीके का दिखेगा। आई I mean mean, मुझे फ़ोटोग्राफी का शौक़ है, इसलिए मैंने दो चार फ़ोटोज़ खींच ली और डाल दिया आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले आप बीट रूट को धो लेना, उसे इस तरह से छील लेना अच्छे से, और हेल्थ बेनिफिट्स मैं आगे इस रील में आपको नीचे लिख दूंगी, तो वहाँ आप देखते जाना। और इस तरीके से कद्दूकस कर लीजिए अच्छे से। और हाँ, कुछ लोग मुझसे ये भी शायद पूछने वाले हैं कि क्या हम इसे ग्राइंड कर लें। नहीं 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 नहीं, ग्राइंड बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि ग्राइंड करने से जो इसके असेंशियल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, इसलिए आपको इसे कद्दूकस ही करना है। और ये पानी में मिलके थोड़ा सा you know alkaline होता है, अपने जो अच्छे तत्व हैं उनको uh, छोड़ता है पानी में, इसलिए हम इसे कद्दूकस करेंगे, हमें इसे ग्राइंड नहीं करना है। ये इस तरीके से कुछ दिखेगा। देखिए, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ज़्यादा भी बना सकते हैं और बड़ी बॉटल्स भी बना के रख सकते हैं, एक बड़े जार में भी बना के रख सकते हैं, लेकिन कांच की बॉटल और कांच के जार लेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे। प्लास्टिक में बनाने का उतना फ़ायदा नहीं है, मतलब प्लास्टिक में तो मैं आपको रिकमेंड भी नहीं करूँगी। और आप इसमें अपनी इच्छा से चिया सीड्स डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे जीरा डाला है, हल्दी का पाउडर डाल सकते हैं, या हल्दी आपके पास कच्ची हो तो हल्दी कच्ची घिस के भी डाल सकते हैं, पुदीने के पत्ते डाल सकते हैं, मतलब क्या नहीं है जो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। और ये weightloss में भी आपको बहुत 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 हेल्प करता है। अल्कलाइन वाटर तो सभी को पीना चाहिए और दिन में एक या दो बॉटल तो हमें पीना ही चाहिए। तो मैंने बीटरूट इसमें डाल दिया है, आप लोग स्पून ले लेना, मेरे हाथ साफ थे इसलिए मैंने हाथों से डाल दिया है। अब इसमें डालते हैं पानी और फिर इसे यूं ही छोड़ देंगे कुछ टाइम के लिए, और फिर धीरे धीरे आप दिन भर में इसे कंज्यूम कर सकते हैं। देखो क्या है ना, बोरिंग हमें तब लगता है जब हमें डॉक्टर या कोई भी सलाह देता है, डाइटिशियन कहता है कि तुम्हें पानी पीना है, पानी पीना है, तो उसको देख के फीलिंग नहीं आती कि पानी पीना है। ये आपको कलरफुल दिखेगा तो आपको फीलिंग आएगी कि नहीं यार कुछ तो अलग है, चलो पीते हैं। तो इसलिए क्या है, आपके बॉडी में पानी भी जाएगा, अल्कलाइन वाटर आपकी बॉडी में जाएगा जो आपको डिटॉक्स भी करेगा, तो हेल्थ बेनिफिट तो आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे ही। तो अल्कलाइन वाटर तैयार हो गया है। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, अगर अच्छा लगा हो तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कर देना। देना।